हेलो, तो आगे हम पढ़ेंगे plastic as materials of choice, यानी कि ये बाकी सारे जो चीज़ें हैं दूसरे मतलब मटेरियल्स हैं जिनसे हम चीज़ें बना सकते हैं, उसकी जगह आजकल plastic ने ले लिया है। If we think of storing a food item, हम एक फूड आइटम को स्टोर करने के लिए रखते हैं, जैसे वाटर है, पानी को स्टोर करने के लिए रखते हैं, तो जो लोहे के पहले बर्तन होते थे उनको जंग लगने का होता था, तो हम लोग plastic की बाल्टियों में पानी भर लेते हैं। मिल्क, दूध वगैरह भी जो होता है वो वो भी हम कली करवाने पड़ते थे बर्तन, पहले पीतल के और दूसरे बर्तन होते थे तो उनको कली करवाना पड़ता था, तो वो भी हम आजकल plastic के यूज़ करने लग गए हैं। पिकल्स, वो तो आपको पता है कि मेटल्स आदि में जो खट्टी चीज़ें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं, तो पिकल्स जो हैं, अचार वगैरह, ड्राई फूड हैं एट्सेट्रा, वो सारे plastic के कंटेनर्स में हम लोग बहुत अच्छा महसूस करके उनमें रखते हैं। तो <coughs> इसका ये फ़ायदा है कि ये सारे लाइट वेट होते हैं, इनका प्राइस भी बहुत कम होता है, इनकी स्ट्रेंथ भी बहुत ज़्यादा होती है, इनको हैंडलिंग करना अच्छा होता है और ये काफ़ी देर तक चलते हैं। हल्के होने की वजह से मेटल्स के से हल्के होते हैं। plastic जो होते हैं वो कारों में यूज़ करते हैं, एयरक्राफ्ट्स में यूज़ करते हैं। अभी देखो स्पेस क्राफ्ट्स जो ऊपर रॉकेट वगैरह जाते हैं उसमें भी यूज़, मतलब हाई क्वालिटी का plastic वहाँ भी यूज़ करते हैं। The list is endless if we start counting articles like slippers, हमारे स्लीपर होते हैं जो चप्पल होती है पहनने वाली, और फर्नीचर आइटम्स जो होती हैं जैसे कुर्सियाँ, टेबल आजकल बहुत रंग बिरंगे आने लग गए हैं। डेकोरेशन पीस जो खिलौने वगैरह हम मेंटल पीस पे ऐसे रखते हैं, तो ये इसके करेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ हैं। आगे we know that metals like iron get rusted, तो जैसे लोहे वाली चीज़ें होती हैं जो वो सारी हवा और मॉइस्चर के साथ लग के उनको जंग लग जाती है, तो ऐसा यहाँ पर कोई भी ख़तरा नहीं होता, इसके लिए हम इनमें चीज़ें स्टोर कर सकते हैं। तो plastic जो है वो लाइट है, स्ट्रॉन्ग है, ड्यूरेबल है, ज़्यादा देर तक चलने वाला है। तो ये इसकी एडवांटेज है plastic कंटेनर्स की। plastic वेरी लाइट है, स्ट्रॉन्ग है, ड्यूरेबल है, तो डिफरेंट शेप में उसको किसी भी शेप में बना सकता है, ये सस्ता पड़ता है मेटल से। तो इसकी इंडस्ट्रीज़ जो है वो हाउस होल्ड आर्टिकल्स बनाती है। आगे है plastic है पुअर कंडक्टर है, यानी कि पुअर कंडक्टर है, इसमें से इलेक्ट्रिसिटी नहीं गुजर सकती, हीट भी नहीं गुजर सकती और बिजली भी नहीं गुजर सकती। तो हैंडल वगैरह स्क्रू ड्राइवर के हैंडल हैं, दूसरी चीज़ों के प्लास वगैरह होते हैं, उनमें फ्राई पैन्स के ऐसे जो लगते हैं। तो plastic जो है वो बहुत, इसका बहुत सारा हेल्थ केयर इंडस्ट्री में भी काफ़ी इसका यूज़ है, पैकेज करने के लिए, गोलियाँ जो हैं या धागे बंद करने के लिए और स्टिचिंग बाउंड्स के लिए जो धागा होता है, सिरिंज बनाने के लिए, डॉक्टर की ग्लव्स बनाने के लिए, मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स बनाते हैं, तो सारे वो plastic से बनते हैं। तो स्पेशल plastic के कुकवेयर भी आते हैं माइक्रोवेव ओवन में रखने के लिए, उसमें सामान रखने के लिए, भोजन उसको अफेक्ट नहीं करता। टेफलॉन एक ऐसी चीज़ है plastic की जो उसकी स्टिकिंग स्टिकी स्टिकी नहीं रहने देती, जो फ्राई पैन होता है उसके साथ सब्जी वगैरह चिपकती नहीं है, ठीक है। तो ऐसे ही plastic पर एनवायरनमेंट के लिए थोड़ा सा ये नुकसानदायक है। तो ये ज़्यादा देर तक जो पॉलीथीन बैग्स वगैरह होते हैं या plastic की चीज़ें होती हैं वो घरों में काफ़ी सारी जमा हो जाती हैं, तो हम इनको डिस्पोज ऑफ करते हैं तो कूड़े में चली जाती हैं, तो वहाँ पर ये गलती नहीं है। दूसरी चीज़ें जो हैं वो बायोडिग्रेडेबल यानी कि जिनको जीवाणु वगैरह खा के तो उनको ख़त्म कर देते हैं, लेकिन ये plastic जो है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर एक टेबल है, जो पील्स ऑफ वेजिटेबल हैं वो तो एक दो हफ्ते में ए, मतलब के गल सड़ जाती हैं, कागज़ भी दस से तीस दिन में जल जा खर गल जाता है, कॉटन का क्लोथ दो से पाँच महीने तक बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, लकड़ी भी ख़त्म हो जाती है, वूलन क्लोथ वो भी एक साल में हो जाते हैं, एल्यूमिनियम वगैरह वो तो नहीं होते हंड्रेड फिफ्टीन ईयर्स को, पर plastic बैग्स तो इसको बहुत देर तक देर लगती है, ये इनको हम ख़त्म नहीं कर सकते, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है, तो एनवायरनमेंट के लिए ये सब खतरा है।